नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत आपका anaadi tv पर। मैं हूं आपके साथ पारुल। उत्तर प्रदेश के अगर आप वासी हैं तो ध्यान से सुनिए। अगर आपका भी बिजली बिल आठ हजार से ज्यादा बकाया है तो भर दीजिए, वरना आपका बिजली कनेक्शन काट दिया जाएगा। जी हाँ, अगर आप उत्तर प्रदेश में रहते हैं और आपका बिजली का जो बिल है वो बकाया है और आठ हजार रुपये से ज्यादा है तो कनेक्शन कभी भी कट सकता है। इसके अलावा बड़े बकायादारों के यहाँ अब रात को बिजली विभाग की तरफ से फोन किया जाएगा। यस, आप कॉल किया जाएगा और इसके लिए अलग से कॉल सेंटर भी डेवलप किया जाएगा। बिजली विभाग का ये नया फरमान विभागीय मंत्री अरविंद कुमार शर्मा के निर्देश पर सामने आया है। दरअसल पिछले महीने पावर कॉर्पोरेशन के अधिकारी महज पचपन फीसदी ही वसूली कर पाए और इसकी वजह से मंत्री ने यह निर्देश दिया है। मंत्री ने अधिकारियों को आदेश दिया है कि अगर किसी उपभोक्ता के साथ गलत व्यवहार होता है तो इसमें ऊपर से नीचे तक के सभी लोगों को जवाब देना होगा। मौजूदा समय में विभाग करीब एक लाख करोड़ रुपए के बकाये में है। उसमें से पैंतालीस हजार करोड़ रुपए घरेलू उपभोक्ताओं का बकाया है। मंत्री के शर्मा ने अधिकारियों से कहा कि छोटे उपभोक्ताओं के यहां वसूली के नाम पर मुकदमा दर्ज कराया जा रहा है और बड़े बकायेदारों और अमीर लोगों पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही। यानी साफ है कि मंत्री भी मानते हैं कि रसूखदार लोगों का दबदबा बिजली विभाग में भी है। बहरहाल, लेकिन विभाग का वसूली का ये जो नया तरीका है, जो नया फरमान है जिसमें आपको कॉल किया जाएगा और पूछा जाएगा कि क्या आपने बिजली का बिल भरा या नहीं और फिर उसके बाद आगे की कार्रवाई होगी, ये तरीका कितना सही है, इसी पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। लेकिन कुछ रिएक्शंस है वो सुन लीजिए, उसके बाद मेहमानों से आपकी मुलाकात।
देखिए, ये जो फैसला है ये पूरी तरीके से जनविरोधी है। चूंकि भारतीय जनता पार्टी की सरकार को जनता के हितों से कोई लेना देना नहीं होता है, इसीलिए ये अक्सर इसी तरीके के जन विरोधी फैसले लागू करती रहती है। समाजवादी पार्टी सरकार से मांग करती है कि पहले पूरे प्रदेश में बिजली की सप्लाई दुरुस्त की जाए, जहां जहां लाइटें जा रही हैं वहां वहां लाइटें ना जाएं, इसकी दिशा में ठोस कदम उठाए जाने चाहिए। जनता को हित में रखकर फैसले लेने चाहिए। इस तरीके के फैसले सिर्फ जनता का उत्पीड़न करेंगे, इसके अलावा कुछ नहीं।
देखिए, उत्तर प्रदेश कभी ऐसा प्रदेश हुआ करता था जहां पर गाहे बगाहे बिजली आ जाया करती। आज उत्तर प्रदेश में बिजली व्यवस्था दुरुस्त है। गाँवों में बीस घंटे, तहसील स्तर पर बाईस घंटे और जो ज़िले स्तर पर और शहरों में चौबीस घंटे बिजली लगातार आपूर्ति की जा रही है। उसके बाद में भी आप देखिए कि बिजली की इतनी सुदृढ़ व्यवस्था करने के बाद में भी जो बिजली का बकाया है वो लगभग पैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए पब्लिक का बिजली का बिल बकाया है। वहीं पे लगभग दस हज़ार करोड़ रुपए तमाम सारे जो सरकारी संस्थान है उसमें भी बकाया है। तो इन बकायाओं की वसूली के लिए एक नया नियम बनाया गया है कि जो बड़े बकायेदार हैं उन बड़े बकायेदारों से कैसे बिजली की जो बकाया है वो कैसे वसूल हो। कई कई ऐसे बकायेदार हैं इनका दस दस लाख रुपए, पाँच पाँच लाख रुपए अभी तक बिजली का बिल हो गया और जमा नहीं कर रहे हैं। तो ऐसे में इसलिए नियम बनाया गया है कि उनको शाम के बाद में उनसे बात की जाएगी। क्योंकि फ़ोन करने पे ये भी होता है कि भाई घर पे साहब नहीं है, लेडीज़ें फ़ोन उठाती है, बात करती हैं कि बिजली का बिल के लिए आप साहब से बात करिए, साहब रात में आएंगे। तो इस इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कि बिजली का बिल कैसे जो बकाया है उसकी आपूर्ति कैसे हो।
भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से वसूली की सरकार बनकर रह गई है। चौबीस घंटे बिजली देने का वादा करने वाली, दावा करने वाली भारतीय जनता पार्टी प्रदेश में जनता को बिजली ना दे सकी। लो ट्रिपिंग जोन की व्यवस्था वाली बात कहने वाली, तब भी विद्युत आपूर्ति पूरी तरह से ठप रही। विद्युत उपकेंद्रों में उपखंड अधिकारी और अवर अभियंता भी फ़ोन नहीं उठाते थे। लोग बदहाल थे, बेहाल थे गर्मी से। इकतालीस डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर भी लोगों ने किस प्रकार से अपनी ज़िंदगी जी है। तो बिजली मंत्री ये राजस्व को बढ़ाने के लिए इस प्रकार की बातें ना करें, क्योंकि जनता पूरी तरह से बदहाल है।
तो बिजली बिल भरा हो तो बेहतर है, नहीं भरा हो तो कनेक्शन कट सकते हैं। और जो बड़े बकायेदार हैं, जैसे कि अभी हम भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता को भी सुन रहे थे जिन्होंने हमें बाइट दी और ये बताया, कई लोग तो ऐसे हैं जिनका दस दस लाख का बकाया, तो उनके कनेक्शन अब तक कैसे चालू हैं, उनके तो कनेक्शन पहले ही काट देने चाहिए थे, इतना बिल हो कैसे गया। बहरहाल मिलियन मेहमानों से जो हमारे साथ चर्चा में जुड़ रहे हैं, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार जुड़े हुए हैं, आपका तारुफ करा देती हूँ। अरविंद जयतिलक साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अरविंद सर, बहुत बहुत स्वागत आपका anaadi tv पर। सर, विद्युत को लेकर कई सारी खबरें उत्तर प्रदेश से हम सुनते हैं, जिसमें कभी मीटिंग्स होती हैं, कभी मुख्यमंत्री कहते हैं कि आ, योजना चलाएंगे जिससे जो बड़े बकायेदार हैं उनको थोड़ा सहूलियत मिल जाएगी और राशि भरने में उनको दिक्कत नहीं होगी। छोटे बकायेदारों को लेकर जो मामले दर्ज होते हैं उसको लेकर भी चर्चा करते हुए मंत्री, विद्युत मंत्री नजर आए हैं। और ऐसे में जब बकाया बिल वसूलना है तो रात को कॉल सेंटर बना के कॉल करेंगे, ये तरीका जो अपनाया जा रहा है, और ये खुद मान रहे हैं कि कई सारे ऐसे रसूखदार हैं या ऐसा दबदबा रखने वाले लोग हैं जिनको छोड़कर आप जो आ, कमजोर लोग हैं या जिनका कम बिल भी है उनके कनेक्शन काट देते हैं, उन पर कार्रवाइयां कर देते हैं।
बिल्कुल, ये सड़क बिजली पानी।
सर, आपका डिवाइस म्यूट तो नहीं है, प्लीज देख लीजिए।
हेलो, आवाज मिल रही है?
अरविंद जी की आवाज नहीं मिल रही है हमें।
हेलो,
ठीक है अरविंद जी, लौट रही हूँ, आपकी आवाज़ नहीं आ रही है हमारे पास। तो देखिए, कई सारे ऐसे मामले निकलकर उत्तर प्रदेश से सामने आए जो बिजली विभाग से जुड़े हुए थे, जिसमें अब एक जो नया फरमान जारी हुआ है कि कॉलिंग की जाएगी, लोगों को जगाया जाएगा, पूछा जाएगा कि आपका बिल भरा है या नहीं भरा है। हालांकि इसको लेकर कई तरह के तर्क हैं कि बकाया बिजली बिल नहीं वसूल पाया है विद्युत विभाग और लॉस में भी काफ़ी है। बहरहाल मिलियन मेहमानों से बाकी हमारे साथ जुड़ गए हैं, शशिकांत जी हमारे साथ जुड़े हैं भारतीय जनता पार्टी से। शशिकांत जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। शशिकांत तिवारी जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। मोहम्मद तारिक खान हमारे साथ जुड़े हुए हैं सपा से, आप प्रवक्ता हैं, बहुत स्वागत करते हो तारिक साहब आपका भी। और अरविंद साहब आपको दिखाई दे रहे हैं टेलीविजन स्क्रीन पर, वो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अरविंद साहब, अभी आपको आवाज़ आ रही है हमारी? प्लीज़ रिप्लाई कीजिए ताकि आपका वॉइस भी चेक हो, हो जाए। अरविंद साहब ठीक है, अरविंद साहब को हम ऑडियो चेक कर लेते हैं। भारतीय जनता पार्टी के पास जा रही। सर, ये प्रक्रिया, इसको करने की आवश्यकता क्यों महसूस हो रही है? ये समझ से परे है कि रात को कॉल करेंगे, कॉल सेंटर बनाया जाएगा, उनसे पूछा जाएगा कि बिजली बिल भरा या नहीं भरा, या नहीं भरा होगा तो कार्रवाई की जाएगी। ये खुद मंत्री कहते हुए नजर आ रहे हैं शर्मा जी कि क्योंकि ऐसे बड़े बकायेदार हैं जिनको बख्श आते हैं आप, आपके विभाग के लोग, विद्युत विभाग के लोग, बताइए।
नहीं देखिए, अगर बिजली की बात करें तो जब से योगी सरकार आई है तो पूरा प्रदेश मानता है कि पूरे प्रदेश को बिजली की जो जो आवर हैं, जो घंटे हैं, वो बढ़े हैं।
हम्म
गांव में भी अठारह से बीस घंटे बिजली मिलने लगी है। शहरों में तो ऐसे शहर हैं जो चौबीस चौबीस घंटे बिजली मिल रही है और निर्बाध गति से बिजली मिल रही है। तो अगर आ, हम बिजली निर्बाध गति से भी आगे मिलता रहे और चौबीस घंटे सबको बिजली मिलता रहे, बिजली विभाग में जो ये सुधार हुआ है तो तो आगे भी सुधार निरंतर जारी रहना चाहिए। और बिजली देखिए सरकार खरीदती, तो जब सरकार खरीदती है तो जो उपभोक्ता जो है उसका जब पैसा आता है सरकार के पास, उसी से वो बिजली खरीदती है। तो अभी जो पिछले दिनों अभियान चलाया गया था, पिछले दिन गर्मियों में फॉल्ट हो रहे थे, तो अभियान चलाया गया कि भाई फॉल्ट से बचने के लिए हमें जो है जो इलीगल तरीके से लोग लगाए, कटिया लगाए, उनको रोका जाए, जो बिजली बकायेदार हैं बकायेदारों से पैसा लिया जाए। तो प्रायः यह यह भी देखने में आया कि दिन में जब जाओ तो घर के मालिक नहीं मिलते हैं, चाहे शहर हो देहात हो, तो जो पुरुष वर्ग होता है वो कामकाजी होता है, वो घर से बाहर जाता। तो महिलाएं प्रायः कहती हैं कि भाई हमारे जो घर के मालिक हैं जो पुरुष नहीं। अगर भी कॉल सेंटर का तो देखिए हर हर विभाग में अब धीरे धीरे सुविधा लोगों को देने के लिए ये एक सुविधा देने की बात है कि अगर रात को उनसे बात की जाएगी तो उपलब्ध होंगे और उनको याद दिलाया जाएगा कि भाई आपका बकाया है उसको जमा कर दीजिए, इसमें कोई बुराई नहीं है। और जिसका पैसा बकाया होता है तो भाई वो तो तगादे करने का हकदार होता है। तो सरकार भी जब तगादा करेगी, जब पैसा आएगा, मैं एक उदाहरण देना चाहूंगा कि भाई बस में जब आप चलते हैं तो बस का टिकट आप नहीं लेंगे और केवल उधार चलेंगे तो बस कितने दिन चलेगी? एक दिन बस व्यवस्था, परिवहन व्यवस्था ठप हो जाएगी।
ठीक उसी प्रकार से लाखों करोड़ जो है, अभी आपने रिपोर्ट में बताया कि लाखों करोड़ बकाया है, तो उसमें जो बकायेदार है लगभग पैंतालीस प्रतिशत जो बकायेदार है जो बिजली का बिल देंगे तो सुचारू रूप से व्यवस्था चलेगी प्रदेश में और अधिक बिजली मिलेगी।
नहीं, आपकी इस बात से अग्री करती हूँ, लेकिन रात को कॉल सेंटर बना के आपको लगता है कि रात को आपको घर पे घर का मुखिया मिल जाएगा, पुरुष मिल जाएगा और तब जाकर वहां पर नॉक कीजिएगा कि आपका बिजली बिल बकाया है, उसको आपको देना है वरना कनेक्शन काट दिया जाएगा। ये प्रोसेस समझ से परे है सर। क्यों ये आपको अब ये तरीका सही लग रहा है कि आप रात में जाएंगे और फिर नॉक नॉक करेंगे या फिर फोन करेंगे और बिजली के लिए बात करेंगे? ये तरीका कहाँ तक सही है?
नहीं, अभी तो फोन करने की ही बात हो रही है कि अगर वो उनकी उपलब्धता है, दिन में व्यस्तता रहती है, अगर उपलब्धता शाम को या या रात को उनकी उपलब्धता है तो उस पर बात होगी, तो उनको रिमाइंडर दिया जाएगा कि भाई आपका इतना बिजली का बिल है।
हम्म हम्म हम्म
और बहुत जो भले लोग हैं वो बिजली का बिल जमा कर देते हैं। आप देखिए, याद करिए कि जो पिछली सरकारें हुआ करती थी तो उसमें रसूखदार लोग जो सरकार सत्ता चलाते थे वही बिजली लूट लेते थे, तो कितनी खराब व्यवस्था थी। पंद्रह घंटा बिजली मिलना मुश्किल था, शहरों में अट्ठारह घंटा बिजली मिलना मुश्किल था, गांव में दस घंटा बिजली मिलना मुश्किल था। आज घंटे बढ़े हैं ना, तो सरकार सुचारू रूप से व्यवस्था तो तभी कर पाएगी जब बकायेदारों के पैसे आएंगे। जब पैसा नहीं आएगा तो बिजली सरकार कहाँ से करेगी? तो देखिए, ये बिजली भी जो खरीदी जाती है जनता के लिए खरीदी जाती है, और जनता खरीद का पैसा जो बाकी है तो जनता पैसा नहीं देगी तो कहाँ से करेगी?
शर्म, एक सेकेंड शशिकांत जी, ए के शर्मा जी अपने डिपार्टमेंट के लोगों को, अफसरों को खुद ही कहते हुए नजर आ रहे हैं कि बड़े जो लोग हैं, बड़े बकायेदार हैं, उन्हें आप छोड़ के आ जाते हैं, उन पर कोई कार्रवाई नहीं होती है, छोटे बकायेदारों पर कार्रवाई कर लेते हैं। यानी असली वसूली तो आपकी बड़े बकायेदारों से होती है। तो आपका विभाग ये दोहरा चरित्र क्यों अपना रहा था? विद्युत विभाग क्यों छोटो छोटे बकायेदारों पर कार्रवाई हो जा रही थी, आ, मामले दर्ज हो जा रहे थे और बड़े बकायेदारों को छोड़ आ रहे थे? ये गलती तो आप ही के डिपार्टमेंट से हुई है ना। अब इसको सुधारने के लिए आप लोगों को रात में परेशान करेंगे तो क्या आपको लगता है जो लोग आ, आपने कहा कि काफी अच्छे लोग भी होते हैं जिनको पता है उनका बिल आ गया उनको भरना है, तो जिन्हें आप रात को जगाने जा रहे हैं या जिन्हें आप रात को कॉल करने जा रहे हैं वो इतने भले लोग हैं, उनको आप मैसेज कर रहे हैं, उनको बिजली का बिल पता नहीं, उनके घर में बिजली का बिल जा रहा है, उन्हें पता नहीं बिजली का बिल भरना है, तो ये वसूल करने का जो तरीका है ये कहाँ तक सही है? आप ही के डिपार्टमेंट के लोग बता रहे हैं कि बड़े बकायेदारों को आप छोड़ आए हैं, उन पर क्यों नहीं कार्रवाई हुई अभी तक?
देखिए, आपके दो प्रश्न है। ये एक तो यह है कि बड़े बकायेदार जो जिन पे कार्रवाई नहीं हो रही है, तो ये पिछले तीस चालीस पचास साल से ये ये पैटर्न बना हुआ है हमारे प्रदेश में कि वो बिजली बकायेदार जो है लंबा लंबा जो है बिल भरते नहीं है और उसके बाद बिजली के कर्मचारियों के साथ साठगांठ करने की कोशिश करते हैं या कर्मचारी साठगांठ।
हम्म
इस पे मंत्री ने नाराजगी जताई, मंत्री ए के शर्मा जी ने नाराजगी जताई है कि ये सब बंद होना चाहिए, प्रदेश में ये सब नहीं चलेगा।
हम्म
उन्होंने बहुत सख्ती से ये नाराजगी जताई है कि हम हम इस पे इसको संज्ञान में ले चुके हैं और इस पे कार्रवाई होगी।
चलिए, किसी को तो समझ आया कि ये गलत हो रहा है।
तो
खैर
नहीं तो विभाग का जब मंत्री कह रहा है कि भाई हम इसको चलने नहीं देंगे, हम हम इस पे कार्रवाई करेंगे और और कर्मचारियों को उन्होंने चेताया है कि सख्ती से हम कार्रवाई करेंगे।
ठीक है सर, नेक्स्ट क्वेश्चन का रिप्लाई कीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन का रिप्लाई कीजिए।
हाँ, दूस, दूसरा आपने कि भले लोगों को, तो भाई भले लोग तो बिल, बिल जमा करते हैं, उनके उनको तो कौन जाएगा नहीं। जो जो दृढ़ता दिखाते हैं कि जो दिखाते हैं कि भाई हम बिल, बिल नहीं जमा कर रहे हैं तो उनको जाएगा। और ये काम शुरू होगा बड़े बकायेदारों, जो सबसे बड़े बकायेदार हैं मंत्री जी ने
अच्छा, मार्च के समय पर मुख्यमंत्री साहब ने कहा था कि किसी के कनेक्शन काटे नहीं जाएंगे, बिजली के लिए आपके पास एस एम एस आएगा, लेकिन कई सारे लोग हैं जिनके पास एस एम एस पहुंच भी रहा है, पता भी है, बिल आ रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी उन्हें भरना नहीं है। और ऐसे कई बड़े बकायेदारों को विद्युत विभाग के अधिकारी बिजली कनेक्शन काटने जाते भी होंगे तो शायद साठगांठ हो जाती होगी और वहीं छोड़ाते होंगे। पर आगे और मेहमान हैं, उनसे भी मैं आ, बात कर लूँ।
तो आपको पता है, इसको पता है कि हिसाब करने वाले जो है पिछले कई दशकों से ये प्रक्रिया चलती आ रही है, जो आगे नहीं चलेगा।
ठीक है सर, हाँ जी हाँ जी। अरविंद साहब,
योगी सरकार में ये सब नहीं चलेगा, सबको अपना बिल जमा करना होगा, सबको अधिक से अधिक बिजली मिलेगी।
अरविंद साहब देर आए दुरुस्त आए, लेकिन बड़ी देर से समझ में आया कि बड़े बकायेदारों हैं, उन्हें विद्युत विभाग के कुछ लोग छोड़ आते हैं, उनकी साठगांठ हो जाती है तो उनका कनेक्शन नहीं कटता। कटता किसका है? जिसका छोटा बिल हो या जिसने एक लंबे समय से भरा नहीं हो, लेकिन आठ या दस हजार से तब भी उसका कम बिल होता है, ऐसे लोगों पर कार्रवाई हो जाती है। अब एक नया तरीका निकाला है। अब जो बड़े बकायेदार हैं, जो बड़े बकायेदार है, जाहिर सी बात है एक बड़ा बिल बनाकर जो बैठे हुए इतनी आसानी से बिल नहीं भर रहे हैं, तो भी उन्हें फोन करके जगाया जाएगा, पूछा जाएगा या उन पर कार्रवाई करने के लिए आगे स्टेप्स बढ़ाए जाएंगे। लेकिन पहली प्रक्रिया रात को कॉल सेंटर डेवलप होगा और वो रात को फोन करेगा। इस तरीके को आप किस तरीके से देख रहे हैं
आ, आप देखिए,
मुझसे है ये सवाल?
अरविंद साहब?
प्रश्न प्रश्न किससे आपने किया, प्रश्न किससे किया?
जी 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 पारुल जी, हाँ हाँ जी जी पारुल जी, मैं ये कहना चाहूँगा कि देखिए, सड़क, बिजली, पानी, ये जो है बुनियादी चीज़ है किसी भी राष्ट्र के निर्माण के लिए, विकास के लिए।
अरविंद जी कहिए।
और मुझे लगता है कि एक लोक कल्याणकारी जो शासन व्यवस्था होता है उसके शीर्ष प्राथमिकता में चीजें होती है। अब देखिए, यहाँ पे बीमारी के जो लक्षण है वो कई तरह से हैं। एक तो जैसे कि अभी पैनलिस्ट ने बताया कि पैंतीस फीसदी, लेकिन पैंतीस फीसदी नहीं पच्चीस फीसदी लोग जो है जो अभी तक आज तक बिजली का एक रुपया भी बिल का भुगतान नहीं किए हैं। अगर वो भुगतान कर दें तो छियालीस हजार करोड़ रुपया जो है लगभग जो है इसमें जो है आ, काफी भरपाई हो जाएगी। लगभग एक लाख करोड़ रुपया मैं अभी देख रहा था आंकड़ा, बिजली विभाग घाटे में है।
अरविंद जी की वॉइस डबल आ रही है, जरा प्लीज देख लीजिए। जी अरविंद जी।
जी। और समाजवादी पार्टी की जब सरकार छोड़ करके गई थी सरकार को, तो उस समय जो है तिहत्तर हजार करोड़ रुपया जो है घाटे में था, जो बढ़ करके अब एक लाख करोड़ हो गया है। देखिए, एक चीज एक चीज और ध्यान देना होगा, खपत और आपूर्ति। अब देखिए, महाराष्ट्र के बाद पूरे भारत में सबसे अधिक बिजली की खपत उत्तर प्रदेश में है।
लगभग एक लाख साठ हजार मिलियन यूनिट और और करीब जो है पौने तीन लाख मिलियन यूनिट जो है महाराष्ट्र में है।
हम्म
लेकिन उत्पादन के मामले में उत्तर प्रदेश पांचवें स्थान पर है। अब यूपी गवर्नमेंट का जो अपना केवल चार हजार मेगावाट उत्पन्न करती है और प्राइवेट सेक्टर को इसमें आप जोड़ देंगे तो लगभग दस हजार मेगावाट, और आज की तारीख में जो खपत जो है करीब सत्ताईस हजार मेगावाट की, यानी सत्रह हजार मेगावाट का इंतजाम करना पड़ता है। वो रिजर्व पूल से करना पड़ता है, सेंट्रल गवर्नमेंट से करना पड़ता है, जो बिजली बैंक है उससे करना पड़ता है, अन्य छोटी छोटी जो इकाइयां उनसे लेना पड़ता है। अब अब मजेदार बात यह देखिए कि पूरे उत्तर प्रदेश में जो स्वीकृत है, जिसमें यानी साढ़े तीन करोड़ जो उपभोक्ता हैं, वह जो है पचहत्तर हजार मेगावाट का स्वीकृत लोड है। लेकिन अगर एक सौ बत्तीस के वी के सब स्टेशन को आप पूरा मिला देंगे तो पचपन हजार मेगावाट केवल उसकी क्षमता है। तो नतीजा क्या होता है कि आप गर्मी के दिनों में देखेंगे ट्रांसफार्मर फूक जाते हैं, यानी पर डे साढ़े छह सौ ट्रांसफार्मर फूक जाते थे। यानी अब सोच लीजिए कितना नुकसान होता था बिजली विभाग को, पहली चीज। दूसरी चीज, सबसे बड़ी समस्या जो बिजली हानि की होती है, यानी आप देखेंगे तो उत्तर प्रदेश में पंद्रह फीसदी बिजली हानि होती है और एक फीसदी पे चार सौ करोड़ रुपए का नुकसान होता है। अब सोचिए कि अगर इसी को बचा लिया जाए तो सारी समस्या का निदान हो जाएगा। अब यह सवाल उठता है कि क्या रात में आठ बजे जो है आप बिजली उपभोक्ता को आप फोन करके बिल जमा करने के लिए कहना कितना न्याय संगत है। देखिए, यह व्यापक विमर्श का विषय है। अगर किसी विरोधी से आप कहेंगे तो सीधे कहेगा कि ये तो अन्याय है, क्रूरता है, रात में आप डिस्टर्ब कर रहे हैं। लेकिन केवल आप एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में रहते हुए आप पूरी जिम्मेदारी जो है सरकार के कंधे पे आप आप, आप निश्चिंत होकर के नहीं ठेल सकती है। अगर सार्वजनिक उपक्रमों की बर्बादी हो रही है और सरकार उसको बेचने पर आमादा है तो ये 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 पब्लिक को भी सोचना चाहिए कि भाई जिस चीज का हम उपभोग कर रहे हैं उसका बिल तो कम से कम भरे।
हम्म
क्या नैतिक जिम्मेदारी जो है क्या जनता के लिए बिल जल, जलाने के लिए आपके पास जो है स्वतंत्रता है, आप जितना मर्जी। हाँ, लेकिन एक मौजूद प्रश्न जो बार बार उठ रहा है कि बड़े लोग जो कल कारखाने चलाते हैं, जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो लगभग फिफ्टी परसेंट बकाया उनका है, उनके बाह को क्यों नहीं मरोड़ा जा रहा?
हम्म
भाई ये, ये लाजमी है कि गरीब किसान है, आम उपभोक्ता है, कभी उसके पास पैसा रहा नहीं रहा, लेकिन वे लोग जो इंडस्ट्री के मालिक बड़े बड़े हैं, और देखिए इसमें भ्रष्टाचार भी देखने को मिलता है। कई बार देखिए गवर्नमेंट जब छापा मारती है तो तमाम इंजीनियर बिजली विभाग के जो है उनकी मिली भगत सामने आती है कि किस तरह जो कल कारखानों से मिल करके जो मालिक हैं उनसे बिजली चोरी में पकड़े जाते हैं, तो उनकी भी कानून बैठना चाहिए। अच्छी पहल है, मैं इसका ये नहीं कहता हूँ कि, लेकिन अगर अगर थोड़ा सारगर्भित तरीके से निदान ढूंढा जाए तो फिर रात में फोन करने की कोई जरूरत नहीं बचेगी।
एग्जैक्टली।
लेकिन सवाल ये उठता है कि हमने कहा ना कि जैसे छोटे छोटे लोगों को छोड़ दिया, पकड़ लिया जाता है और बड़े लोगों को छोड़ दिया जाता है, ये ये भेदभाव नहीं होना चाहिए। कानून के नजर में अगर सभी लोग समान हैं और सभी लोग बराबर जब जो है बिजली का जो उपभोग करने के लिए उन सबको स्वतंत्रता है।
और सख्ती की जाएगी तो फोन करने की भी आवश्यकता नहीं होगी। अगर पता होगा कि कनेक्शन कटना ही है और फिर मॉनिटरिंग की जाएगी तो कहीं से तोड़ जोड़ तो नहीं लिया, तो जाहिर सी बात है फिर कोई भी शख्स हो उसे बिजली तो चाहिए ही, पंखा तो चाहिए ही, लाइट तो चाहिए ही। लेकिन अगर इस तरह की कार्रवाइयाँ ही नहीं होंगी तो ऐसे लोगों के हाथ और लंबे होते जाएंगे। ठीक है तारिक साहब, तारिक साहब, जाहिर है कि इस मसले को लेकर चर्चा इसलिए भी ज़रूरी हो गई है।
बिल्कुल।
एक तो उपभोक्ता जिसको लेकर विपक्षी पार्टियों का ये भी कहना है कि साहब बिजली नहीं दी आपने, तो गर्मी में बयालीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर हो रहा था लेकिन तब भी लोगों के घरों में बिजली नहीं पहुंच रही थी। अब बिजली का बिल इतना बढ़ गया है कि लोगों का बकाया वसूलने में सरकार के पसीने निकल रहे हैं। कॉल सेंटर नाइट में चलेगा और वो लोगों को बताएगा कि साहब आप दिन भर से फुर्सत हो गए और तब आपसे बिजली बिल वसूल लिया जाए। बहरहाल इस तरीके के बाद ये भी बात सामने आ रही है कि चूंकि ज़रूरी है आम जनता को भी ये समझना कि आप जिन संसाधनों का उपयोग कर रहे हैं उसको लेकर आपको रिटर्न भी देना पड़ेगा। तारिक साहब,
नहीं, बिल्कुल, देखिए ऐसा एक शब्द है, मतलब कि बिल्कुल डिफरेंट सॉल्यूशन लेके आते हैं ये, और वो सॉल्यूशन इस दुनिया के बाहर का होता है।
डिवाइस म्यूट तो नहीं है सर आपका, प्लीज? हाँ ठीक।
अब आप बताइए कि आप उपभोक्ताओं को तीन रुपए प्रति यूनिट बिजली थी आज से छह साल पहले, तेईस सौ से ज्यादा दिन हो गए इनकी सरकार को, अब सात रुपए प्रति यूनिट डोमेस्टिक बिजली बिकती है और फिर भी सब कुछ अच्छा है, विकास हो रहा है।
हम्म
जीरो मेगावाट प्रोडक्शन बढ़ाया यूपीपीसीएल ने, जीरो मेगावाट। हमारे टाइम पे, ये मैं पेज पूरा खोले हुए हूं, जवाहरपुर में थर्मल प्लांट का उद्घाटन किया गया, बावन हजार करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट था वो।
वो अभी तक कहां पहुंचा पता नहीं। आपका मिसमैच है। अभी पत्रकार महोदय ने बताया कि सत्रह हजार का जो प्रोडक्शन है, दो तरीके से प्रॉब्लम को एड्रेस करने की जरूरत है। एक तो बिजली का प्रोडक्शन, दूसरा रेट, दो समस्याएं और सप्लाई। तीन चीजों पे आपको ध्यान देना है। सप्लाई आपकी घटिया है, प्रोडक्शन के लिए आपने कुछ किया नहीं और रेट निरंतर आप बढ़ाते जा रहे हैं। तो जो पांच लाख हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट आया था, तो यूपी गवर्नमेंट की जो इनकम है, जो टैक्स पेयर का पैसा है, वो कहाँ लेके जा रहे हैं? योगी सरकार कहाँ लेके जा रही है उसको कहाँ ले... ये तो लेमैन लैंग्वेज में पूछा जा रहा है कि जो सरकार प्रॉमिस करती है डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में कि हम स्टेट जनता को वापस कर देंगे उनका पैसा जो टैक्स के जरिए लिया, जी एस टी लगा के, साबुन, चम्मच, चिमटी, सुई सब पे लिया, कैसे वापस करेंगे उस गरीब उन गरीब लोगों को? और जे पी नड्डा साहब कहते हैं कि गरीबी खत्म हो गई, हिंदुस्तान में पॉइंट एट परसेंट लोग सिर्फ गरीब रह गए। तो जब गरीबी खत्म हो गई तो दिक्कत ही नहीं है, लोगों के पास बिजली नहीं होगी, जनरेटर खरीदेंगे लोग।
लेकिन बीजेपी का प्रॉब्लम को एड्रेस करने के तरीके को मैं तारीफ करता हूं। रात में ऐसा करें कि लोगों के घर में कर्मचारी सो जाए जाकर, और फिर सुबह बाहर उनको एक कमरा एप्लीकेशन एक दे दे कि आप सोने के लिए हमको जगह दे दीजिए, बिजली विभाग के लोगों को, वहीं सो जाए, वहीं बिजली चेक करें, उसके बाद उनसे कहें कि भाई आप इतना पैसा जमा कर दीजिए। इसके अलावा कोई और तरीका नहीं हो सकता था कि उनको रात में फोन किया जाए। अरे एक हजार किस्म के सॉल्यूशंस गवर्नमेंट के पास अवेलेबल रहते हैं। आप बिजली दरों को सात रुपए एवरेज में बता रहा हूं, बाकी इन्होंने डिवाइड किया है, कभी ये नाटक किया कभी वो नाटक किया, उन सबको हटाकर मैं बता रहा हूं कि बिजली दर कितनी महंगी बिक रही है और आप वसूली करिए। आपने कॉमर्शियल बिजली और डोमेस्टिक बिजली, इन दो को बिल्कुल सेपरेटली डिवाइड करिए। आप मिलाए हुए हैं, आप मिलाए हुए हैं। वो लोग इंडस्ट्रीज में बिजली दी जाती है और जो जनता जिनका आप वोट लेकर खूब मौज कर रहे हैं, यूसीसी का नाम लेकर, पाकिस्तान का नाम लेकर, मुसलमानों का नाम लेकर, उन जनता को वापस क्या दे रहे हैं, सब देख रहे हैं।
ठीक है, ठीक है शशिकांत जी, जवाब आपसे।
देखिए, इनका ऑडियो बहुत स्पष्ट मुझे सुनाई नहीं दे रहा था, लेकिन जो चीजें हमको समझ में इनकी बातों से आया मैं उसका जवाब दे रहा हूँ।
हम्म
देखिए, ये लोगों की आदत रही है बिजली लूटने की। पिछले तीस चालीस साल से बिजली बिजली प्रदेश का लूट लेते थे, आम आदमी को बिजली मिलती नहीं थी। एक बात। दूसरी बात कि जब दो हज़ार बाईस में प्रदेश का चुनाव चल रहा था तो ये लोगों ने कहा कि बिजली का रेट और घटा देंगे, कम कर देंगे, आधा कर देंगे, चौथाई कर देंगे, और एक आम आदमी पार्टी आई बोली कि मैं तो फ्री, हम तो फ्री कर देंगे।
हम्म
तो उत्तर प्रदेश की जनता ने इनको भगा दिया। उत्तर प्रदेश की जनता ने कहा भैया हमको फ्री नहीं चाहिए, जो बिजली हम खरीदेंगे, जो बिजली का बिल होगा हम भरेंगे।
सर एक बात बताइए, इलेक्शन इलेक्शन टाइम है, केंद्र केंद्र के इलेक्शन होने, लोकसभा के इलेक्शन होने, और ऐसे टाइम पे कई स्टेट में फ्री बिजली, फ्री भी इस वाली स्कीम भी चल रही है, और उसके साथ कंपेयर करेंगे आप वसूली कर रहे हैं आप, तो फिर कैसे कैसे आप जीत पाएंगे लोगों से?
तो हमारे प्रदेश की जनता का जो मूड है, सुन लीजिए। हाँ हाँ, नहीं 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 नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, मैं उसी बात को कह रहा हूँ कि देखिए उत्तर प्रदेश की जनता इस प्रकार की है कि बिजली खरीदती है और बिजली का बिल जमा करती है।
हम्म
आम आदमी यही करता है। लेकिन कुछ बिजली जो चोर है, अभी आपने देखा होगा लखनऊ में लंबे बकायेदारों की जो लिस्ट निकली है वो इन्हीं विपक्षी पार्टियों के पदाधिकारियों की निकली है।
हम्म हम्म हम्म
यही लोग हैं जिनकी आदत है चालीस पचास साल से बिजली चोरी करने की, तो परेशान ये लोग हैं। आम आदमी को चाहे चाहे आप दिन में तगादा करिए, रात को करिए, उसको परेशानी नहीं है।
ठीक है, तो जो चोर है तो उनको चोरी की सजा भी दी जाए, उनके पास कॉल क्यों पहुंचे? सवाल तो यही है ना सर कि वसूली का तरीका ये कहाँ तक सही है कि जो चोर हैं अगर चोरी कर रहे हैं या किसी तरह की साठगांठ करके अधिकारियों से नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हें सिर्फ एक कॉल।
हाँ।
अरविंद जी तीस तीस सेकंड होंगे आप मेरे पास आप लोगों को देने के लिए। अरविंद जी तीस सेकंड प्लीज।
जी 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 बिल्कुल अरुण जी, देखिए बिजली मैं आंकड़ा देख रहा था, बीस परसेंट उसका लोड है।
का
बीस परसेंट कितना बड़ा होता है इसका अंदाजा लगाया जा सकता है। देखिए, आप सीधी सी बात है कि अगर आपको खपत अगर बढ़ रही है जिस तेज गति से, आप देखिए दो हज़ार इक्कीस में करीब बाईस हजार मेगावाट की खपत थी, दो हज़ार बाईस में जब ये बढ़कर के छब्बीस हजार मेगावाट, इस गर्मी में मैंने देखा कि करीब तेईस में सत्ताईस हजार मेगावाट। गवर्नमेंट कह रहे हैं कि हमारे पास तीस हजार मेगावाट की उपलब्धता है, बिजली हम सप्लाई कर रहे हैं, लोगों तक पहुंच रहा है। अब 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 यह अलग विमर्श का विषय है कि बिजली कितनी पहुंच रही है, कितनी नहीं पहुंच रही है। आप आप राजनीतिक दलों को से अगर बात करेंगे तो अलग अलग तरीके से उसकी व्याख्या करेंगे लेकिन एक चीज जो स्पष्ट रूप से यह है कि अगर आपको भाई खपत अगर बढ़ेगी तो स्वाभाविक रूप से आपूर्ति बढ़ानी होगी, और जो लोग बिजली का उपभोग कर रहे हैं, कोई भी कंज्यूमर हो, उसको उसकी जिम्मेदारी बनती है कानूनी तौर पर भी, नैतिक तौर पर, कि आप जो है बिजली का भुगतान ये कोई
जी। ठीक है सर। तारिक साहब तीस सेकंड।
किसी भी चीज का हल करने, उसका सोल्यूशन निकालने के लिए प्रॉब्लम को समझने की जरूरत है। ये तीनों प्रॉब्लम नहीं समझना चाहते हैं, लोगों को परेशान करना चाहते हैं। मैं कह रहा हूँ विधानसभा के पटल पे रखें जो समाजवादी के लोग हैं बिजली का बिल बकाया। चैलेंज कर रहा हूँ बीजेपी को, आपकी आदत पड़ चुकी है समाजवादी पार्टी और नेहरू और औरंगजेब को ब्लेम करने की हर समस्या के लिए। दो हज़ार चौदह के पहले दुनिया ही नहीं थी और सत्रह के पहले उत्तर प्रदेश में दुनिया नहीं थी। हम लोग के पास पहनने के लिए कपड़े नहीं थे, ये धरती नहीं थी, आकाश नहीं था, ये गैलेक्सी नहीं थी, यूनिवर्स नहीं था। आपने सब कुछ बनाया है। शर्म आनी चाहिए भारतीय जनता पार्टी को ऐसी बात कर रहे हैं। विधानसभा के पटल पर रखे कि कौन से समाजवादी के लोग बकाए जा रहे हैं।
तिवारी जी कार्रवाई कीजिए ना, अगर जो चोरी कर रहे हैं उन पर कार्रवाई कीजिए। क्यों फोन कॉल के माध्यम से आप जगाने की कोशिश कर रहे हैं?
ये पिछले कई साल से हो रहा है मैडम, ये ये आज ये नया शुरू थोड़े होने जा रहा है, पिछले कई सालों से हो रहा है कि लोगों को कॉल किए जा रहे हैं। हमें हमें खुद कॉल आता है।
देखिए देखिए अगर आप आप निष्पक्षता की बात करते हैं, आप कानून को सुचारू रूप से चलाने की बात करते हैं, जनता की परेशानियों को लेकर हम बात करते हैं, बड़े बड़े जो कसीदे हैं आपकी सरकार को लेकर पढ़े जाते हैं, लेकिन एक तरफ आप आरोप लगा रहे हैं और दूसरी तरफ कह रहे हैं हम उनसे फ़ोन पर बात करके उन्हें बिल की याद दिलाएंगे। बहरहाल बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ चर्चा में जुड़ने के लिए। उत्तर प्रदेश की हम बात कर रहे हैं तो ये कहा जा रहा है कि आठ हज़ार से ज़्यादा का बकाया है तो आपके पास आएगा रात को कॉल, अगर आपने बिल नहीं भरा तो आपका कनेक्शन काट दिया जाएगा। हालांकि बड़े बड़े बकायादार भी हैं जिनका लाखों का बिल है, या जो अधिकारियों के साठ गांठ से, कुछ इंजीनियर के साठ गांठ से बिजली की चोरी भी कर लेते हैं, उनको बख्श दिया गया है, उन पर अभी तक कोई बड़ी कार्रवाई नहीं की गई। और अगर ऐसे लोग हैं तो क्या इन्हें फ़ोन से जगाना ठीक होगा? इन पर बड़ी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। अगर कोई बिजली की चोरी कर रहा है तो वो तो चोर है, सरकार की नज़र में चोर है और उन्हें उन पर कार्रवाई होनी चाहिए, ना कि फ़ोन करके उन्हें जगाना चाहिए। बहरहाल जो छोटे उपभोक्ता हैं उनको जगाने के लिए महज ये प्रक्रिया है, तो बड़ों के लिए क्या कार्रवाई होगी? दीजिए इजाजत, रखिए अपना ख्याल, नमस्कार।